हेलो स्टूडेंट्स, अब हम आते हैं part 3 video of fairs and festival. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, match the following festivals with their respective places of celebrations. इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन से त्यौहार कौन सी जगह में मनाए जाते हैं, तो उसका सही ऑर्डर क्या है इन चारों ऑप्शंस में से। सबसे पहला है मणिमहेश फेयर, जो कि रिलीजियस यात्रा है, क्या वो चंबा में मनाई जाती है और अगस्त और सितंबर में मनाई जाती है? या नेक्स्ट है समर फेस्टिवल, जो कि एक कल्चरल फेस्टिवल है जो कि शिमला में मई जून में मनाया जाता है। या थर्ड है विंटर फेस्टिवल, जो कि एक विंटर फेयर है जो कि मनाली में फेब में मनाया जाता है। या लास्ट ऑप्शन है आपका ऑल आर करेक्ट। तो इसका सही आंसर है ऑल आर करेक्ट, क्योंकि जो मणिमहेश है वो चंबा में ही मनाया जाता है, समर फेस्टिवल शिमला में ऑर्गेनाइज किया जाता है, विंटर फेस्टिवल मनाली में ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो ये चारों ही आपके सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, in 1637 AD Raja Jagat Singh was cursed by a peasant Durga Dutt for his cruelty and hence suffered leprosy. Kisan Das और Fuhari Baba advised the king to bring the idol of Raghunath ji from Ayodhya and install it at Kullu to get rid of leprosy. Idol was brought in 1651 AD and the king was cured. Therefore, Raja devoted his kingdom to Lord Raghunath ji and a festival was organized which is today known as. ये क्वेश्चन हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि जिसमें मैंने बताया था कि, अ, राजा जगत सिंह जो कि कुल्लू के राजा थे, उन्हें दुर्गा दत्त के द्वारा श्राप दिया गया था जिससे उन्हें कुष्ठ रोग हो गया था, जिसके कारण उनके महल के एक प्रीस्ट ने राजा जगत सिंह को बताया था कि अगर आपको इस रोग से मुक्ति चाहिए तो आप रघुनाथ जी की मूर्ति जो कि अयोध्या में है उसे कुल्लू लेकर आइए और अपने सिंहासन पर स्थापित कीजिए, जिससे आपको इस कु-, कुष्ठ रोग से मुक्ति मिलेगी। तो राजा ने अयोध्या से लाई हुई मूर्ति को अपनी सिंहासन पर विराजमान किया था और तब से एक त्योहार को ऑर्गेनाइज किया जाता है जिसे आज किस नाम से जाना जाता है। आपके ऑप्शंस है कुल्लू का दशहरा या कुल्लू दिवाली। तो इसका सही आंसर है आपका कुल्लू का दशहरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Budhi Diwali signify victory of Khas over Nag या Kols is celebrated in. Budhi Diwali जो कि खस की नाग के ऊपर विजय के उपलक्ष्य में मनाई जाती है, वो कहाँ पर मनाई जाती है? शिमला या कुल्लू?
तो इसका सही आंसर है आपके पास कुल्लू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Budhi Diwali is celebrated one month after the regular. की बूढ़ी दिवाली का त्यौहार जो है वो किस त्यौहार के एक महीने के बाद मनाया जाता है? ऑप्शन है दशहरा या दिवाली। तो इसका सही आंसर है दिवाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास Budhi Diwali. Budhi Diwali is a festival of victory of Khas over. Budhi Diwali जो कि खस की जीत के उपलक्ष्य में मनाई जाती है, उसमें खस ने किसके ऊपर विजय प्राप्त की थी? तो ऑप्शन है कोल्स या राजपूत। तो इसका सही आंसर है आपका कोल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has describe the eye witness account of Bhunda ceremony in his book Himalayan district. किसने भुंडा सेरेमनी का वर्णन अपनी बुक हिमालयन डिस्ट्रिक्ट में किया है? ऑप्शंस है, यहाँ पे स्पेलिंग की मिस्टेक है, सही स्पेलिंग है एटिसन। इसके ऑप्शंस है एटिसन या जेपीएच वोगले। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट है, on the pattern of Budhi Diwali name Diwali is celebrated in Kullu. Budhi Diwali के पैटर्न पर जो दिवाली का जो त्योहार कुल्लू में मनाया जाता है उसे किस नाम से जाना जाता है? हली री दिवाली या कोले री दिवाली? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। नेक्स्ट है, Lalchand Prarthi in his book Kullu Desh की कहानी has describe the celebration of Diwali due to. Lalchand Prarthi ने अपनी बुक कुल्लू देश की कहानी में दिवाली के त्योहार का वर्णन किया है, वो किस उपलक्ष्य में मनाया जाता था? खस नाग के स्ट्रगल के उपलक्ष्य में या राजपूत ब्राह्मण के स्ट्रगल के उपलक्ष्य में? तो इसका सही आंसर है खस और नाग के स्ट्रगल के उपलक्ष्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, popular harvest festival of Kullu are. Kullu के हार्वेस्ट फेस्टिवल कौन कौन से हैं? तो ऑप्शन है निरशु, थिरशु, विरशु या ऑल। तो इसका सही आंसर है, तो इसका सही आंसर है आपका ऑल। ये सारे जो त्योहार है निरशु, थिरशु, विरशु, ये हार्वेस्ट फेस्टिवल के तौर पे मनाए जाते हैं। नेक्स्ट है, which famous variety of horses are traded during Lavi fair at Rampur. कि जो लवी मेला जो कि रामपुर में आयोजित होता है वो कौन से हॉर्स के ट्रेड के लिए फेमस है? ऑप्शंस है बहुमुखी या चौमूर्थी। तो इसका सही आंसर है चौमूर्थी हॉर्सेस। नेक्स्ट है, Bhunda ceremony is held after every year. कि जो भुंडा सेरेमनी है वो कितने सालों बाद मनाई जाती है? ऑप्शन है बारह साल बाद या छः साल बाद। तो इसका सही आंसर है बारह साल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, a person of Beda caste is put on the rope in the Bhunda ceremony and this caste is one of the Bhunda ceremony का जब आयोजन किया जाता है तो बेड़ा कास्ट का एक व्यक्ति को उसमें से चुना जाता है, जिसमें उसे वहाँ की एक भुंडा सेरेमनी की एक रस्म को पूरा करना होता है। इस रस्म की शुरुआत में रस्सी का एक सिरा ऊंची चट्टान से तथा दूसरा सिरा नीचे खड्ड में या किसी नीचे स्थान में बांध दिया जाता है और एक बेड़ा कास्ट का एक व्यक्ति उस रस्म को निभाने के लिए चुना जाता है और वह अपने आप को काफ़ी सौभाग्यशाली मानता है कि वो इस रस्म के लिए चुना गया है। इस रस्म में उसे उस रस्सी के ऊपर एक सिरे से दूसरे सिरे में जाना होता है। अगर इस दौरान उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसकी पत्नी को ढेर सारा पैसा देवता की ओर से दिया जाता है ताकि वह अपनी जीवन निर्वाह कर सके और उसकी सारी जिम्मेदारी देवता की ओर से उठाई जाती है। इसमें सारे ग्रामीण और देवता गवाह के रूप में मौजूद होते हैं और अगर वह बच जाता है तो उसे काफ़ी सारा धन दिया जाता है जो देवता के ऊपर चढ़ाया जाता है, जिससे कि वह अमीर आदमी हो जाता है। जो बेड़ा कास्ट का व्यक्ति है वो कौन सी कास्ट से संबंध रखता है? तो ऑप्शन है ओल्ड नाग कास्ट से या ओल्ड हली कास्ट से। तो जो बेड़ा कास्ट का जो व्यक्ति है वो से बिलोंग करता है ओल्ड नाग कास्ट से। तो ऑप्शन है option number one. Next question है, Bhunda symbolise the victory of Khas over Nag और कोल। तो इसके ऑप्शन है फॉल्स या ट्रू। तो इसका सही आंसर है ट्रू, क्योंकि ये भुंडा सेरेमनी खस की विजय के उपलक्ष्य में मनाई जाती है, क्योंकि खस ने नाग के ऊपर विजय प्राप्त की थी। नेक्स्ट है, कोयरी दिवाली सिग्निफाइज कोल विजय या कोल विक्ट्री। ये जो कोयरी दिवाली है वो दर्शाती है कोल की विजय को या कोल की विक्ट्री को। ये सही है या गलत है? तो इसका सही आंसर है option number one true. Next question है, what is true about Naina Devi of Chamba? She sacrificed herself to bring water to a Chamba town. Next है, also famous as Suhi Mata. Annual fair Suhi Mela is celebrated in Chamba to commemorate this sacrifice. Next है, only children and women participate in this fair. Next है fifth option, if even if somebody from royal family dies, Suhi Mela will never stop. या ऑल आर करेक्ट. तो इसका सही आंसर है ऑल आर करेक्ट. नेक्स्ट है, which fair of Chamba is a women fair? कि चंबा का कौन सा मेला औरतों के लिए ऑर्गेनाइज किया जाता है? ऑप्शंस हैं आपके पास सूही मेला या जातर। तो इसका सही आंसर है सूही मेला। नेक्स्ट है where did Sunaina sacrifice herself in Chamba. Sunaina ने खुद का बलिदान चंबा में कहाँ दिया था? ऑप्शंस है मालून या चौगान। तो इसका सही आंसर है आपका मालून। नेक्स्ट है Baisakhi fair is connected with agriculture everywhere. It is famous at different places by following names. Options है बिशु और विशा शिमला हिल्स में बोला जाता है, बीस किन्नौर में बोला जाता है, विसोवा कांगड़ा में बोला जाता है, लिशु पांगिया चंबा में बोला जाता है या ऑल आर करेक्ट। तो इसका सही आंसर है ऑल आर करेक्ट, क्योंकि वैसाखी फेयर जो कि एग्रीकल्चर का त्यौहार है वो विशु नाम से जाना जाता है शिमला हिल्स में, बीस नाम से जाना जाता है किन्नौर हिल्स में, विशोवा में जाना जाता है, विशोवा के नाम से जाना जाता है कांगड़ा में और लिशु के नाम से जाना जाता है पांगी और चंबा में। इसीलिए सभी ऑप्शंस हमारे सही हैं।